नमस्कार दोस्तों, आज की खबर बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है और Global Harsh पर हमारा वादा है कि इस तरह की इंटरेस्टिंग खबरें ही हम आपके लिए लाते हैं, जो मूलतः हिंदी भाषी यूट्यूबर्स कवर नहीं करते हैं, इनको अवॉइड कर देते हैं। मीडिया संबंधित और इंटरनेशनल मामलों से जुड़ी हुई कई वीडियो हमने इस चैनल पर बनाई हैं और आप लोगों ने पसंद भी की हैं। आपको याद होगा कि 70-80 के दशक में हम नॉवल पढ़ा करते थे। जेम्स हेडली चेज का नॉवल आता था और हिंदी में सुरेंद्र मोहन पाठक, वेद प्रकाश शर्मा, इन सब के नॉवल हम पढ़ा करते थे। क्राइम थ्रिलर, सस्पेंस। कहानी कहाँ से शुरू होती थी कि एक होटल में एक डेड बॉडी मिली, कोई मरा हुआ मिला, फिर दूसरा शख्स मरा मिला, उनका आपस में क्या ताल्लुक है, मरे हैं, आत्महत्या की है, हत्या कराई गई है, ये सब चीज़ें चला करती थी और बड़े इंटरेस्टिंग नॉवल हम लोगों ने अपने समय में पढ़े हैं। आज जिस खबर का जिक्र मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ, जिस मुद्दे पर मैं बात करने जा रहा हूँ, वो एक इंटरनेशनल मामला होने के साथ-साथ एक ऐसा ही रहस्यमय मामला भी है। रूस में और Ukraine में युद्ध चल रहा है, बड़ा इंटरनेशनल लेवल पर इसे लेकर हाइप है, पूरा विश्व दो धड़ों में बटा हुआ नजर आ रहा है। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कल्पना कर ली है कि ये शायद युद्ध तभी खत्म होगा जब वर्ल्ड वार हो जाएगी अगली। कुछ इसी तरह की बातें चलती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन अचानक कुछ खबरें ऐसी आई दोस्तों जिसने मुझे भी चौंका दिया। आज एक खबर सामने आई है, हालांकि 2-3 दिन पुरानी है, लेकिन मीडिया में अभी पिछले 24 घंटों से ही ये खबर चलनी शुरू हुई है कि रूस के दो नागरिकों की मौत हुई है Odisha में, भारत में, और इनकी रहस्यमय मौत है। और इनमें से एक शख्स को आलोचक माना जाता है व्लादिमीर Putin का, जो कि रूस के राष्ट्रपति है। पिछले दिनों मिसाइल हमले जब रूस ने किए थे Ukraine पर, तो इन लोगों ने इनकी आलोचना की थी और इन खबरों ने मुझे चौंका दिया। मैंने कोशिश की कि इन खबरों की तहकीकात करने की कोशिश करूं, इनकी जड़ में जाने की कोशिश करूं कि आखिरकार इन खबरों का सच क्या है, इन खबरों में आखिर है क्या। तो इस समय जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं दोस्तों, मैं इसमें कुछ नहीं कह रहा हूं कि जो सोशल मीडिया पर चल रहा है इन सब को लेकर, जो खबरें सोशल मीडिया पर सामने आई हैं वो ही मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। और इसमें खबरें अलग-अलग सोर्सेज से चल रही हैं। नवभारत टाइम्स की खबर है कि Putin विरोधी सांसद और उनके साथी की Odisha के होटल में मौत का रहस्य क्या है।
रूसी सांसद की Odisha के होटल में रहस्यमय मौत, Putin को कहा था भरा बुला। ये आ, हिंदुस्तान की खबर है। जागरण लिख रहा है कि रूस के अमीर सांसद की भारत में हुई रहस्यमयी तरीके से मौत, तफ्तीश में जुटी उड़ीसा पुलिस। बहुत सारी खबरें इसे चल रही हैं। मैंने एक खबर को क्लिक किया, आज तक की खबर है और इसमें चित्र दिखाया गया है जिस शख्स की मौत हुई है। इसके बारे में जो बातें इसमें लिखी गई हैं उनको भी मैं पढ़ने की कोशिश करूंगा। इसमें टाइटल दिया गया है कि Putin के दो विरोधियों की इंडिया में गई जान, होटल में एक के बाद एक मौतों पर सस्पेंस, जांच शुरू। इसमें लिखा गया है कि Odisha के एक लग्जरी होटल में करोड़पति रूसी सांसद पावेल एंटोव और उनके सहयात्री व्लादिमीर बिडेनोव की रहस्यमय तरीके से हुई मौत के मामले में पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। पैंसठ साल के पावेल एंटोव न सिर्फ रूस में एक राजनेता हैं बल्कि सफोर सफल कारोबारी भी थे। पावेल एंटोव रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin के विरोधी थे। उन्होंने Ukraine युद्ध को लेकर Putin की सरकार की आलोचना की थी। शनिवार को Odisha के Raigarh के होटल में पावेल एंटोव का शव मिला था और पुलिस के अनुसार होटल की छत से गिरकर उनकी मौत हुई है। पावेल की मौत से ठीक एक दिन पहले ही उनके सहयात्री व्लादिमीर बिडेनेव बेहोशी की हालत में होटल के कमरे में मिले थे। आनन फानन में उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया, यानी कि दोनों की मौत हो गई। एंटोव और व्लादिमीर चार लोगों के ग्रुप के साथ घूमने के लिए भारत आए हुए थे और पिछले बुधवार Raigarh के होटल में इन्होंने चेक इन किया था। इन चारों के पास उनका एक गाइड भी था, जितेंद्र सिंह। Odisha सरकार की ओर से इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच को सौंप दी गई है। एंटोव को Putin का आलोचक कहा जा रहा है। ऐसे में क्राइम ब्रांच के आधिकारिक अधिकारियों का कहना है कि अगर जरूरत रही तो इस एंगल से भी जांच की जाएगी, लेकिन फिलहाल वे दूसरे पहलुओं पर जांच कर रहे हैं। इसे लेकर दोस्तों बहुत सारी खबरें चल रही हैं और इसमें निश्चित रूप से ये शक उठना लाजमी है कि क्या ये राजनीतिक हत्याएं भी हो सकती हैं, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं वर्ल्ड लेवल पर हमेशा से ये रहा है कि अपने दुश्मनों को, राज राजनीतिक दुश्मनों को इस तरीके से भी निपटाया जाता है। लेकिन इसमें अभी कुछ भी कहना खतरे से खाली नहीं होगा, जांच होगी। क्राइम ब्रांच के एक अधिकारी का बयान है कि मामला अभी शुरुआती जांच में है, अभी किसी भी तरह के नतीजे पर पहुंचना ठीक नहीं है। Odisha पुलिस ने सोमवार को शुरुआती जांच की और उसके बाद कहा कि शुक्रवार को रूसी नागरिक व्लादिमीर बिडेनोव की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई थी और बिडेनोव की मौत से पावेल एंटोव काफ़ी ज़्यादा दुखी थे और अगले दिन शनिवार को तीसरी मंजिल से गिरने से उनकी मौत हो गई। मौत हुई, आत्महत्या हुई, धक्का दिया गया, बाद में पता लगा लगा। दोनों रूसी नागरिकों की मौत के मामले में मंगलवार को भी, यानी कि कल भी, Odisha पुलिस ने बयान जारी किया। Odisha पुलिस ने कहा कि दोनों हादसों के समय की सीसीटीवी फुटेज खंगाली जा रही है, साथ ही होटल के स्टाफ से भी पूछताछ की जा रही है। पुलिस ने आगे बताया कि दोनों के शवों का पोस्टमार्टम करवाया गया है और रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। हालांकि पुलिस ने यह भी कहा कि मामले में अभी तक कुछ गड़बड़ नजर नहीं आई है। Odisha पुलिस के अधिकारी राजेश पंडित का बयान है, जो न्यूज एजेंसी है एएफपी, उसको उन्होंने बताया है कि दोनों रूसी नागरिकों की मौत के मामले में हर संभव पहलू की पहचान की गई है और अभी तक की जांच से यह लग रहा है कि पावेल एंटोव अचानक होटल की छत से गिर गए थे। पुलिस ने आगे कहा कि पावेल एंटोव अपने दोस्त व्लादिमीर की मौत से दुखी थे। वे होटल की छत पर गए थे जहां से गिरकर उनकी मौत हो गई। Odisha पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि एंटोव और उनके दोस्त कई दिनों से Raigarh में थे। पुलिस अधिकारी ने बताया कि दोनों रूसी नागरिकों के दो अन्य सहयात्री और लोकल ट्रैवल एजेंट्स से भी पूछताछ की जा रही है। मैं आपको बताऊं कि फरवरी से Ukraine और रूस के बीच युद्ध हो रहा है, लगभग एक साल होने जा रहा है और जून में रूस की ओर से Ukraine की राजधानी कीव में एक मिसाइल अटैक किया गया था, जिसकी आपने देखी होंगी बड़ी-बड़ी तस्वीरें आई थी, घातक तस्वीरें आई थी, बिल्डिंगें तहस की नहस हो गई थी। इस अटैक में एक शख्स और उसकी सात साल की बच्ची की जान गई थी, जबकि बच्ची की मां गंभीर रूप से घायल घायल हो गई थी। कीव में रूसी मिसाइल के शिकार हुए इस परिवार को लेकर पावेल एंटोव ने व्हाट्सएप पर एक मैसेज भेजा, जिसमें इस परिवार का जिक्र और सरकार की आलोचना थी। मामला बढ़ा तो एंटोव की ओर से मैसेज डिलीट कर दिया गया। पावेल एंटोव की ओर से बाद में सोशल मीडिया पर सफाई भी दी गई। एंटोव ने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा कि वे खुद राष्ट्रपति राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin के समर्थक हैं और इस जंग में रूसी सरकार के पूरी तरह से साथ हैं। अंग्रेजी अखबार the guardian के अनुसार पावेल एंटोव का नाम भी उन लोगों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिन्होंने Ukraine युद्ध को लेकर Putin सरकार की आलोचना की और बाद में उनकी रहस्यमयी तरीके से मौत हो गई। मैं आपको बता दूं कि पहले भी इस तरह की मौत हो चुकी है जब से ये युद्ध शुरू हुआ है। सितंबर 2022 में, यानी कि अभी तीन महीने पहले, Putin के एक और आलोचक और रूस की सबसे बड़ी तेल कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अध्यक्ष राविल मैग्नोव की मौत मास्को के एक अस्पताल में खिड़की से गिरने के बाद हो गई थी और समय के साथ साथ उनकी मौत भी बड़ी रहस्यमयी बताई जा रही है। साल 2018 से एंटोव रूस की राजनीति में शामिल थे। वे राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin की यूनाइटेड Russia पार्टी के सदस्य थे और राजनीति से पहले एंटोव पूरी तरह कारोबारी थे। साल 2019 में एंटोव का नाम फोर्ब्स के रूसी एडिशन में सबसे अमीर सांसदों की लिस्ट में भी आया था।
मामला रहस्यमय है दोस्तों, इसमें कुछ भी संभव है, लेकिन होता क्या है कि जो राजनीतिक मामले होते हैं उनमें बहुत कुछ चीज़ें होती हैं। इसमें भारत के इंटरेस्ट भी देखे जाएंगे। भारत का इंटरेस्ट इसमें कितना है, भारत क्या सचमुच में इस तरह के विवादित मामलों की जांच अंदर तह तक कराना चाहेगा, इस जांच में कहां तक जाना चाहिए, रूस का क्या इंटरेस्ट है, रूस कितनी इजाज़त भारत को देगा, कितनी छूट वो इस जांच करने की भारत की एजेंसियों को देगा, और क्या भारत की एजेंसियां भारतीय सीमा को लांघ कर रूस तक पहुंच पाएंगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। ऐसी घटनाएं, ऐसी रहस्यमयी मौत राजनयिकों की और नेताओं की पहले भी होती रही हैं, लेकिन हर मामले में रहस्य सामने नहीं आए हैं, हर मामले में खुलासा नहीं हुआ है। देखते हैं इस मामले में खुलासा होता है या नहीं। मुझे लगा कि इस तरह की जानकारी आप तक पहुंचनी चाहिए। बहुत से लोगों को शायद इस खबर के बारे में पता भी ना हो, तो इसलिए मैंने कोशिश की एक छोटा सा वीडियो इस पर बनाया जाए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल अच्छा लग रहा है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें। मैं अक्सर लाइव भी आता हूं, वरना मेरे आपके लाइव आपको मेरे लाइव आने का पता ही नहीं चलेगा। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलूंगा। नमस्कार।
Audio Jungle. Audio Jungle.